तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और इस video में हम करने वाले हैं गणित के महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है, क्लास टेंथ के गणित के महत्वपूर्ण प्रश्न। और यह जो प्रश्न तैयार किए गए हैं यह बिल्कुल न्यू सिलेबस से तैयार किए गए हैं। जो न्यू सिलेबस आप लोगों का लॉन्च हुआ है उसके हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, ताकि एग्जाम में आपको एक परसेंट दिक्कत ना हो और इन प्रश्नों को आपको तैयार करके ही जाना है। इस video में हम बहुत सारे प्रश्न डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए देख लेते हैं पहला प्रश्न क्या कह रहा है, उस प्रश्न को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आराम से चीज़ों को समझते जाइएगा, ठीक है। कंसेप्ट से हम लोग क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है, रट्टा नहीं मारना है सभी भी क्वेश्चनों को। तो देखिए पहले सबसे पहले क्वेश्चन अगर आपके पास आ जाए, पहले आप क्वेश्चन को आराम से पढ़िए। देखिए क्वेश्चन हमसे ये बोल रहा है यहाँ पे कि एक क्रिकेट टीम के कोच ने, कोई क्रिकेट टीम का कोच है, वो सात बल्ला और छः गेंदें अड़तीस सौ रुपया में खरीदी। बाद में उसने क्या किया, फिर तीन बल्ला तथा पाँच गेंदें सत्रह सौ पचास रुपये में खरीदी। प्रत्येक बल्ले और प्रत्येक बाल का मूल्य ज्ञात करें। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों एक बता देता हूँ, एक ट्रिक आप लोगों को हल करने की, कभी सवाल गलत ही नहीं होगा कि जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आपको आए, आप सबसे पहले लास्ट में देखें कि क्वेश्चन पूछा हमसे क्या है। तो क्वेश्चन हमसे पूछा है कि प्रत्येक बल्ले और प्रत्येक बाल का मूल्य ज्ञात करें। प्रत्येक मतलब कि एक बल्ला, एक बल्ला का मूल्य बताइए और एक बाल का मूल्य बताइए। जो पूछा रहता है उसी को आप यक्स और वाई मान लीजिए, सिंपल फंडा है, ठीक है। जो पूछा है उसी को आप यक्स मान लीजिए। चलिए इसको हल करते हैं। तो हल करते समय हमसे पूछा है प्रत्येक बल्ले मतलब एक बल्ले का मूल्य, तो यहाँ लिखेंगे कि माना, देखिए लिखेंगे, लिखने के भी स्टाइल होता है, सेम इसी पैटर्न में लिखना है आपको। माना एक बल्ले का मूल्य, माना एक बल्ले का मूल्य, हमने क्या कि एक बल्ले का मूल्य हमसे पूछा था, हमने मान लिया उसको कि माना एक बल्ले का मूल्य कितना रुपये भाई, एक्स रुपये। कितना रुपये है, एक्स रुपये। फिर हमसे एक बाल का भी मूल्य पूछा है, ठीक है। एक बाल का मतलब समझ रहे हैं गेंद होता है, तो हम लोग लिखेंगे कि तथा एक गेंद का मूल्य, तथा एक गेंद का मूल्य। अब एक गेंद का मूल्य को हम क्या मान लेंगे, वाई रुपये। हम सो कहेंगे कि एक गेंद कितने रुपये का मिला, वाई रुपये का, और एक बल्ला कितने रुपये का मिला, एक्स रुपये का मिल रहा है। यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को, ठीक। अब हम देखेंगे कि प्रश्नानुसार प्रश्न क्या बोल रहा है। तो यहाँ पे हेडिंग आप इस तरह ब्लैक पेन से आपको डालना है, प्रश्नानुसार, ठीक है। देखिए प्रश्नानुसार, अब प्रश्न हमसे बोल रहा था यहाँ पे कि एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ला और छः गेंद खरीद कर कितना दिया, अड़तीस सौ रुपया दिया। अब आप हमें एक बात बताइए कि सात बल्ला खरीदा और छः गेंदा खरीदा और अड़तीस सौ रुपया दिया। अगर मैं एक आपसे बात कहूँ, ध्यान से चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर मैं कहूँ कि एक बल्ले का मूल्य अगर यक्स रुपया है तो सात बल्ले का मूल्य कितना रुपया हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि सात यक्स। अगर एक बल्ले का मूल्य अगर यक्स रुपया है तो सात बल्ले का मूल्य कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो आप कहेंगे सात यक्स। अगर एक गेंद का मूल्य वाई रुपया है और कितना गेंद खरीदा रहा है, छः गेंद, तो कितना रुपया देगा, छः वाई। अब यही दोनों रुपया मिलाकर उस कितना दे रहा है दुकानदार को, अड़तीस सौ रुपया दे रहा है। और यही आपका इक्वेशन नंबर पहला कराएगा। क्या कहलाएगा, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। फिर कह रहा है कि फिर वो तीन बल्ला और पाँच गेंद खरीदा और सत्रह सौ पचास रुपया दिया। तो बताइए कि एक बल्ले का मूल्य अगर एक सौ रुपया है तो तीन बल्ले का मूल्य कितना रुपया देगा, वो तीन एक्स देगा। अगर एक गेंद का मूल्य अगर वाई रुपये है तो पाँच गेंद खरीद रहा है तो कितना रुपया देगा, पाँच वाई। अब यही दोनों मिलाकर कितना रुपया दे रहा है दुकानदार को, सत्रह सौ पचास रुपया दे रहा है। और ये आपका इक्वेशन नंबर दूसरा बन गया। ठीक है, इक्वेशन नंबर क्या बन गया, दूसरा। अब देखिए आपको करना क्या है कि जब आपके पास समीकरण पहला आ गया, समीकरण दूसरा आ गया, तो आप किसी भी समीकरण से कोई भी वैल्यू ज्ञात कर सकते हैं। आपका मन करा तो समीकरण पहला से, आपका मन करा तो दूसरा से। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग दूसरा से, तो यहाँ लिखेंगे समीकरण दूसरा से, समीकरण दूसरा से। अब समीकरण दूसरा से, अब दूसरा समीकरण क्या है यहाँ पे कि तीन एक्स प्लस पाँच वाई बराबर सत्रह सौ पचास। ठीक है, अब ये समीकरण क्या है दूसरा। अब यहाँ से हम वैल्यू निकालेंगे, यहाँ से हम कहेंगे तीन एक्स बराबर सत्रह सौ पचास प्लस पाँच वाई उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस पाँच वाई। क्लियर। इसके बाद क्या होगा, अगर मैं यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालूँ तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, सत्रह सौ पचास माइनस पाँच वाई। ये तीन गुणा में इधर आएगा तो तीन किसमें हो जाएगा, भाग। तो एक्स की वैल्यू कितना आ गया, सत्रह सौ पचास माइनस पाँच वाई बटे तीन। और इसको हमको मान लेना है समीकरण तीसरा। समीकरण दूसरा हो गया, दूसरा के बाद क्या आएगा, तीसरा समीकरण। यहाँ तो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। हम समीकरण दूसरा से तीसरा का वैल्यू निकाल दिए। अब ये तीसरा का वैल्यू किसमें रख देंगे, समीकरण पहला में रख देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे कि यक्स का मान, क्योंकि यक्स का ही मान आया है, तो यक्स का मान समीकरण किसमें रखने पे, पहला में रखने पर, क्योंकि दूसरा से निकालें तो दूसरा में नहीं रखेंगे। ठीक है, तो यक्स का मान समीकरण पहला में रखने पे। अब यक्स का मान हम समीकरण पहला में रख रहे हैं, तो समीकरण पहला क्या है जी हमारा, सात यक्स प्लस छः वाई बराबर कितना दे रखा है, अड़तीस सौ। अब जहाँ पे भी यक्स दिखाई देगा हमें पूरा ये वैल्यू रख देना है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे सात, अब यक्स आ गया तो सात गुणे यक्स में पूरा वैल्यू रखेंगे, सत्रह सौ पचास माइनस पाँच वाई और बटे में हो गया तीन और प्लस ये आपका बच गया छः वाई बराबर कितना हो गया, अड़तीस सौ।
ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। चलिए अब देखिए, अब एक बात बताता हूँ आप लोगों को। देखिए यहाँ बटे में कितना है, तीन है। अब तीन को अगर हटाना है आपको, ठीक है, तो तीन का गुणा सब में कर दीजिए, तीन एक बार घट जाएगा, ठीक है। नहीं तो आप सात को गुणा इसमें करेंगे, सात को गुणा पाँच वाई में करेंगे, फिर तीन, फिर यहाँ पे एक मान के एलसीएम लेंगे तो बहुत लॉन्ग हो जाएगा। हर में क्या है आपका तीन, तीन को अगर हटाना तो सब में तीन का गुणा कर दीजिए। तो आप लिखेंगे कि दोनों तरफ क्या लिखेंगे, दोनों तरफ, दोनों तरफ तीन से गुणा करने पे, दोनों तरफ तीन से गुणा करने पे। अब दोनों तरफ तीन से गुणा कर रहे हैं हम तो क्या हो जाएगा, तो चलिए तीन से गुणा कर देते हैं। तो तीन को गुणा पहले इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा तीन गुणे सात और कोष्टक में सत्रह सौ पचास माइनस पाँच वाई और बटे में कितना तीन, ठीक है। इसमें भी होगा तो छः वाई गुणे तीन बराबर, इसमें भी तीन को होगा तो हो जाएगा अड़तीस सौ गुणे क्या हो जाएगा तीन। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए इस तीन से यह तीन कैंसिल हो गया, तो सात को गुणा इसमें करेंगे तो सात जीरो जीरो, सात पाँच छः पैंतीस को पाँच हासिल लगा तीन, सात सात उनचास और तीन कितना हो जाएगा इक्यावन, उनचास तीन बावन, कितना हो जाएगा बावन। फिर कितना बच जाएगा सात कम सात, सात कम सात और सात पाँच बारह, कितना हो जाएगा बारह हज़ार दो सौ पचास माइनस सात पाँच है पैंतीस वाई और पैंतीस वाई के बाद प्लस छत्तीस अट्ठारह वाई बराबर, यहाँ से गुणा करेंगे तो जीरो जीरो आठ त्रिके चौबीस को चार हासिल लगा दो, तीन त्रिके नौ और नौ दो ग्यारह, ग्यारह हज़ार चार सौ, इतना आ गया। बताइए यहाँ तक किसी को भी प्रॉब्लम, यहाँ तक किसी बच्चे को प्रॉब्लम है, कोई बच्चे को नहीं, ठीक है। अब मैं पेज चेंज कर लेता हूँ क्योंकि बड़ा सवाल अभी इसमें हम हल करेंगे, ठीक है। हमने पेज को चेंज कर रखा है यहाँ तक, यहाँ तक आपको समझ में आ गया ना। अब यहाँ से हल करना है आपको। अब करना क्या है कि बारह हज़ार दो सौ पचास, ठीक है, माइनस, अब देखिए माइनस पैंतीस वाई और प्लस अट्ठारह वाई, इसका क्या मतलब होगा, माइनस पैंतीस वाई प्लस अट्ठारह वाई। तो जब भी माइनस प्लस आ जाना तो घटाते हैं, तो पैंतीस में से अट्ठारह को क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो पैंतीस में से अट्ठारह को घटाएंगे तो सत्रह बचेगा, और चिन्ह लगता है बड़ा वाला, बड़ा मतलब पैंतीस का, तो पैंतीस का माइनस, इसलिए आप माइनस लग गया, तो बच गया क्या सत्रह वाई बराबर इधर बच गया ग्यारह हज़ार चार सौ। किसी को आपत्ति, किसी को नहीं। अब इधर बच गया माइनस सत्रह वाई, क्योंकि माइनस सत्रह वाई माइनस सत्रह वाई रहने दीजिए बराबर, इधर आप क्या था ग्यारह हज़ार चार सौ। अब बारह हज़ार दो सौ पचास इधर प्लस में उधर जाएगा तो बारह हज़ार दो सौ पचास किस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। यहाँ तक चीज़ें क्लियर। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों माइनस सत्रह वाई इधर बच गया, अब बराबर देखिए फिर प्लस ग्यारह हज़ार चार सौ माइनस बारह हज़ार दो सौ पचास, तो जब प्लस माइनस आया तो घटता है, तो बारह हज़ार दो सौ पचास में से अगर ग्यारह हज़ार चार सौ घटा दूँ तो बच जाएगा आपको आठ सौ पचास। लेकिन चिन्ह किसका लगेगा, बड़े वाला का, बड़ा मतलब माइनस का, इस माइनस से माइनस क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। अब बच जाएगा आपका क्या सत्रह वाई बराबर आठ सौ पचास। अब सत्रह वाई बराबर आठ सौ पचास बच गया, तो यहाँ से अगर वाई की वैल्यू निकालें तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, आठ सौ पचास, सत्रह गुणा में तो इधर आएगा तो सत्रह किसमें जाएगा, भाग में, तो सत्रह पाँच पचासी एट जीरो, तो वाई का वैल्यू कितना आ गया पचास। अब वाई का वैल्यू पचास आ गया तो वाई का वैल्यू किसी भी समीकरण में रख दीजिए। तो यहाँ पे लिखना है हम लोगों को कि y बराबर पचास का मान, y बराबर पचास का मान समीकरण किसी में भी पहला दूसरा तीसरा में रखेंगे तो आ जाएगा। तो y का मान समीकरण तीन में रखने पे, किसमें रख रहे हैं हम, तीन में रखने पे, हालांकि पहला पे भी रखें तो आ जाएंगे, दूसरा में भी रखेंगे तो आ जाएंगे, ठीक है, लेकिन तीन सिंपल है, तीन के हमारे पास समीकरण यही है, इसी में हमको y की वैल्यू रख लेना है, y बराबर पचास की वैल्यू। तो क्या है, पहले इसको उतारेंगे तो क्या है, इसके नीचे उतारा जाए तो तीसरा समीकरण यही तो है, x बराबर सत्रह सौ पचास माइनस पाँच वाई बटे में क्या तीन, ठीक है, चलिए रखते हैं। तो x बराबर सत्रह सौ पचास माइनस पाँच गुणे वाई आ गया, तो y की वैल्यू क्या रखेंगे पचास, और बटे में क्या हो गया यहाँ पे तीन हो गया, किसी को आपत्ति कोई नहीं, तो हो जाएगा x बराबर सत्रह सौ पचास माइनस पचास पच्चीस अढ़ाई सौ, और बटे में कितना हो जाएगा तीन। अब x बराबर कितना है, सत्रह सौ पचास में अढ़ाई सौ घटाएंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह सौ, और बटे में तीन, तो तीन पाँच पंद्रह, एक्स बराबर पाँच सौ। अब एक्स बराबर पाँच सौ आ गया और वाई बराबर कितना गया पचास। हमसे पूछा था लास्ट में क्या कि एक बल्ले और एक बाल का, एक बल्ले और एक गेंद का मूल्य, तो अब लिख लीजिएगा, इसलिए एक बल्ले का मूल्य, एक बल्ले का मूल्य, तो एक बल्ले का मूल्य को हमने क्या माना था, एक्स माना था, तो एक्स बराबर कितना आ गया पाँच सौ रुपया, मतलब एक बल्ले का जो मूल्य वो कितना है पाँच सौ रुपया। और इसी प्रकार एक गेंद का मूल्य, इसी प्रकार एक गेंद का मूल्य, और एक गेंद के मूल्य को हमने क्या माना था, तो वाई माना था, तो वाई बराबर कितना गया पचास, तो पचास रुपया, मतलब एक बल्ले का मूल्य पाँच सौ और एक गेंद का मूल्य पचास रुपया, ये हो गया आपका आंसर। तो ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको किसी कीमत पे तैयार करके ही जाना है, बहुत ही प्यारा प्रश्न है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो आई होप आपको क्वेश्चन पहला क्लियर हो गया अच्छे तरीके से, कोई डाउट नहीं ना आप लोगों की इसमें, कोई भी दिक्कत कोई समस्या होगा तुरंत बताइएगा आप लोग कमेंट के माध्यम से, ठीक है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर दूसरा। देखिए अब हम क्या देखेंगे क्वेश्चन नंबर दूसरा, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये प्रश्न आपको देखने को हमेशा मिलेगा। आप प्रश्न नंबर दूसरा क्या बोल रहा है, इसको ध्यान से पढ़िए। कह रहा है कि यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बटे ग्यारह हो जाता है। यदि अंश और हर दोनों में फिर तीन जोड़ दिया जाए तो वही भिन्न पाँच बटे छः हो जाती है, तो वह भिन्न ज्ञात कीजिए। तो हमसे लास्ट में क्या पूछा है, वह भिन्न ज्ञात कीजिए। हमने कहा कि जो लास्ट में पूछा जाता है उसी को मानते हैं, तो कह रहा है वह भिन्न ज्ञात कीजिए। तो चलिए हल करते हैं। कह रहा है कि वो कौन सी भिन्न होगी, तो हम लोग लिखेंगे कि माना वह भिन्न, माना वह भिन्न, और सबको मालूम है कि भिन्न क्या होता है। तो भिन्न वह होता है जिसे हम अंश बटे हर के रूप में लिखते हैं। तो हम लोग लिखेंगे कि माना वह भिन्न एक्स बटे क्या है वाई, माना वह भिन्न क्या है एक्स बटे वाई, यक्स यहाँ पे अंश हो गया और वाई यहाँ पे क्या हो गया, हर हो गया। तो हमने मान लिया कि माना वह भिन्न क्या हो गया, एक्स बटे वाई है, और क्या कि नहीं। चलिए अब प्रश्नानुसार यहाँ लिखेंगे, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार प्रश्न हमसे क्या कह रहे हैं, तो प्रश्न हमसे ये कह रहा है कि यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में, यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में, तो हमको मालूम है कि किसी भिन्न का मतलब हमने क्या माना है कि एक्स बटे वाई ये एक भिन्न है, इस भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो इसमें भी दो जोड़ देता हूँ, इसमें भी दो जोड़ देता हूँ। एक भिन्न थी हमारे पास एक्स बटे वाई, और अंश कह रहा है कि अंश में दो जोड़ने पर हर में दो जोड़ने पर वो भिन्न कितना हो जाती है, तो ये बराबर हो जाती है नौ बटे ग्यारह के। ठीक है, यह प्रश्न कह रहा है। तो चलिए पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो सिंपल है, ग्यारह का गुणा एक्स में करेंगे, तिर्यक गुणा कर देंगे, तो ग्यारह गुणा एक्स में करेंगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह दूनी के बाईस बराबर, इसका गुणा इसमें करेंगे तो नौ में गुणा वाई का करेंगे तो नौ वाई और प्लस नौ दूनी के अट्ठारह। क्लियर ना। अब आपको करना है यहाँ पे कुछ नहीं है, ग्यारह एक्स प्लस नौ वाई इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस नौ वाई बराबर, इधर बचा है अट्ठारह और प्लस बाईस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस बाईस, तो हो जाएगा आपका ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई बराबर अट्ठारह में से बाईस जाएगा तो माइनस चार बचेगा। अब यह आपका हो गया समीकरण नंबर क्या पहला, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, समीकरण पहला हो गया। अब दूसरा कंडीशन दे रखा था यहाँ पे, ठीक है, ये तो पहला शर्त है, ठीक है, दूसरा करा फिर लिखेंगे प्रश्न सही, प्रश्नानुसार, मतलब फिर प्रश्न सही क्या बोला है, तो प्रश्न से फिर बोल रहा है आगे कि यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वह भिन्न पाँच बटे छः हो जाती है। मतलब भिन्न हमारा वही है क्या, एक्स बटे वाई ही भिन्न है। अब कह रहा है कि अंश और हर में अब हम तीन जोड़ेंगे और अंश और हर में तीन जोड़ने पर यही भिन्न अब बन जाती है पाँच बटे क्या छः। तो यहाँ से फिर एक समीकरण की उत्पत्ति होगी। तो चलिए छः को गुणा एक्स में करेंगे तो क्या हो जाएगा छः एक्स प्लस छः कितना हो जाएगा अट्ठारह बराबर, अब इसका गुणा इसमें पाँच गुणा वाई में करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच वाई और प्लस पाँच तीन कितना हो जाएगा पंद्रह। यहाँ तक किसी को दिक्कत, किसी को भी दिक्कत नहीं। तो अब हो जाएगा आपका क्या है छः एक्स प्लस पाँच वाई इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस पाँच वाई बराबर, इधर बच गया पंद्रह, अब प्लस अट्ठारह उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस अट्ठारह, तो हो जाएगा छः एक्स माइनस पाँच वाई बराबर पंद्रह में से अठारह जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस तीन। और इसे मानेंगे हम लोग समीकरण दूसरा। अब समीकरण पहला समीकरण दूसरा हमारे पास आ गया है। किसी भी समीकरण से कोई एक वैल्यू निकाल लिया जाए तो हम लोग लिखेंगे समीकरण पहला से, किससे जी, समीकरण पहला से। तो समीकरण पहला हमारे पास क्या है, ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई बराबर माइनस चार, यही समीकरण पहला है ना। अब इससे हम लोग क्या करेंगे कि एक्स के वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा ग्यारह एक्स बराबर माइनस चार, ठीक है, और प्लस नौ वाई उधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, अरे माइनस नौ वाई उधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस नौ वाई, ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। तो हो जाएगा ग्यारह एक्स बराबर, ये जो प्लस नौ वाई इसको आगे लिख लीजिए तो प्लस नौ वाई और माइनस चार को पीछे लिख दीजिए, क्या फर्क पड़ रहा है, कुछ नहीं, इसको हम नौ वाई माइनस चार लिख सकते हैं। यहाँ से जैसे यक्स के वैल्यू निकालेंगे तो हो जाएगा नौ वाई माइनस चार और ग्यारह गुणा में तो उधर जाएगा तो ग्यारह किस में हो जाएगा जी, भाग में हो जाएगा। और इसे मान लेंगे हम लोग समीकरण नंबर क्या, तीसरा, ठीक है, इसे मान लेंगे समीकरण तीसरा। यहाँ तक क्लियर हो गया ना। मैं पेज चेंज करता हूँ। अब समीकरण नंबर तीसरा का वैल्यू हम किसमें रखेंगे, समीकरण नंबर दूसरा में, क्योंकि समीकरण नंबर पहला से हमने ये वैल्यू निकाला है तो जिससे निकालते हैं उसमें नहीं रखते हैं, तो समीकरण पहला से निकाला है तब समीकरण दूसरा में रखूंगा। तो यहाँ पर लिखेंगे कि यक्स एक्स बराबर कितना गया, इतना। अब यक्स का मान किसमें रखना है, समीकरण दूसरा में, तो लिखेंगे यक्स का मान, यक्स का मान समीकरण किस में रखने पे, समीकरण दूसरा में रखने पे, समीकरण दूसरा में रखने पे। अब समीकरण दूसरा में रखना है तो समीकरण दूसरा हमारे पास क्या है, छः एक्स माइनस पाँच वाई बराबर क्या है, माइनस तीन। अब जहाँ पे भी यक्स दिखाई देगा आप वैल्यू क्या रखेंगे, तो नौ वाई माइनस चार बटे ग्यारह रखेंगे। तो चलिए छः गुणे एक्स आ गया तो एक्स में क्या रखेंगे हम लोग, यक्स में क्या रखेंगे हम लोग, नौ वाई माइनस चार बटे में क्या ग्यारह, फिर कोष्टक बंद, और ये बच गया आपका माइनस पाँच वाई बराबर माइनस तीन। क्लियर नहीं यहाँ तक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमने क्या किया कि यहाँ पे ग्यारह आ गया, तो जब ये हर में ग्यारह चाहे कुछ भी आ जाए तो इसको हटाने के लिए हम क्या करते हैं कि ग्यारह का गुणा दोनों तरफ कर देते हैं। तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे कि दोनों तरफ दोनों तरफ ग्यारह का गुणा करने पे, दोनों तरफ किसका गुणा करने पे, ग्यारह का गुणा करने पे। अब दोनों तरफ हमको ग्यारह का गुणा करना है, ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही हैं। अब ग्यारह गुणा करना तो चलिए सबको अलग अलग गुणा कर देते हैं, इसमें भी ग्यारह का उसमें भी ग्यारह का, तो हो जाएगा ग्यारह गुणे छः और कोष्टक में नौ वाई माइनस चार बटे में क्या ग्यारह, कोष्टक बंद माइनस पाँच वाई, इसमें भी ग्यारह गुणा होगा बराबर माइनस तीन गुणे इसमें भी ग्यारह होगा। तो यह ग्यारह से ग्यारह तो कैंसिल हो गया, ये क्या हो जाएगा नौ छः के चौवन, चौवन वाई माइनस छः चौको चौबीस और माइनस ग्यारह पाँच पचपन वाई बराबर माइनस ग्यारह तिया तैंतीस, यह बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब सभी लोग बताइए कि प्लस चौवन वाई और माइनस पचपन वाई, प्लस चौवन वाई माइनस पचपन वाई, तो चौवन वाई में से अगर पचपन वाई घटाते तो बचेगा क्या, माइनस वाई बचेगा, ठीक है, बराबर माइनस तैंतीस। और यह प्लस चौबीस, अरे यह माइनस चौबीस उतर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस चौबीस होगा कि नहीं, बिल्कुल होगा। तो यहाँ बच जाएगा माइनस वाई बराबर माइनस तैंतीस प्लस चौबीस, तो माइनस प्लस आए तो घटता है, तो तैंतीस में से चौबीस घटेगा तो कितना बच जाएगा, नौ, क्या बच जाएगा नौ। चिन्ह किसका लगेगा, तो चिन्ह किसका लगेगा जी, बड़े वाला का, तो बड़े वाला का चिन्ह क्या है माइनस, तो माइनस से माइनस कैंसिल, वाई बराबर क्या आ गया नौ। अब y बराबर नौ आ गया तो y के वैल्यू किसी भी समीकरण में लिख लीजिए, पहला दूसरा तीसरा, वो आपका x का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे y बराबर नौ का मान, ब्लैक पेन से लिखेंगे y बराबर नौ का मान, y बराबर नौ का मान समीकरण, समीकरण किस में रखने पर, तीसरा में रखने पर, समीकरण तीसरा में रखने पर। अब तीसरा समीकरण में रखने पर तो तीसरा समीकरण को उतारना पड़ेगा, और तीसरा समीकरण आपको मैं दिखा दूं ताकि आपको भी मालूम चल सके तीसरा समीकरण कहाँ है। तो तीसरा समीकरण देख रहे हैं आप, ये वाला दिखाई दे रहा होगा, यही तीसरा समीकरण रखना है, तो उतारेंगे इसको। तो तीसरा समीकरण क्या है, x बराबर नौ वाई माइनस चार बटे में ग्यारह, ये तीसरा है, इसी में रखना है वैल्यू किसका, y का। तो हो जाएगा x बराबर नौ गुणे y आ गया, y की जगह क्या रखेंगे हम लोग, नौ, फिर माइनस चार बटे में ग्यारह, तो हो जाएगा आपका x बराबर नन्नवा इक्यासी माइनस चार बटे में ग्यारह, ठीक है। अब यहाँ से हो जाएगा आपका x बराबर इक्यासी में से चार जाएगा तो कितना हो जाएगा सतहत्तर बटे ग्यारह, तो ग्यारह सात सतहत्तर, x बराबर क्या आ गया सात, ठीक है। तो हमसे लास्ट में क्या पूछा है कि वो भिन्न ज्ञात कीजिए, तो इसलिए भिन्न तो भिन्न को हमने क्या माना था कि यक्स बटे वाई मैंने माना था, ठीक है। यक्स अंश है और वाई हर है, तो यक्स की जगह सात आ गया तो सात बटे वाई की जगह नौ आ गया तो नौ, सात बटे नौ, मतलब वो भिन्न क्या हो गई सात बटे नौ, ये हो गया इसका आंसर, ठीक है, ये क्या होगा इसका आंसर। तो यह प्रकार क्वेश्चन आपको बनाना आना ही चाहिए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है मेरे प्यारे विद्यार्थी। आई होप आपको ये सारे प्रश्न क्लियर हो गए होंगे, अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए और अच्छे से तैयारी कीजिए 2022 board exam की। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।